भारती और चीनी सेनिकों के बीच लगदाग सीमा पर हालिया तनाव के कारण एक बार फिर भारत में चीन निर्मित उत्पादों का भहिशकार करने का आववान किया जा रहा है इधर भारत में मोबाइल फोन उद्योग में चीनी निर्माताओं का दबदबा है सस्ते बजट के फोन की भारी मांग के कारण भारत एक संभावना शिल बाजार बन गया है लेकिन क्या हम चीनी वस्तुओं पर निर्भरता को कम कर सकते हैं क्या गरेलू मांग को पूरा करने के साथ साथ पूरी तरह मेड इन इंडिया फोन का निर्यात करने में सक्षम हो सकते हैं इंडिया टुडे की डाटा इंटेलिजेंस यूनिट ने पाया कि फिलाल निकट भविश्य में ऐसा नहीं होने जा रहा है मोबाइल फोन द्यापार का आंकड़ा कहता है कि भारत पहली बार इस कमोडिटी का शुद निर्यात तक बन गया है अब तक भारत में मोबाइल फोन का आयात इसके निर्यात से हमेशा अधिक था वितवर्ष 2019 देस में भारत में 41.5 मिलियन फोन निर्यात किये और 5.6 मिलियन फोन आयात किये यानि भारत में 36 मिलियन यूनिट का शुद निर्यात किया लेकिन क्या इसका मतलब ये लगाए जाए कि आने वाले दिनों में चीनी प्लेयर्स भारतिय बाजार से बाजार होने जा रहे हैं मोबाइल फोन के ज्यादा निर्यात का मतलब ये नहीं क्योंकि यहां पुरी तरह से उत्पादन हो रहा है इंडियन सेलूलर एंड इलेक्ट्रोनिक्स एसोशेशन के मताबिक देश में मोबाइल फोन मैनुफेक्चरिंग एकाईयां 2014 में सित्थ दो थी जो 2018 में बढ़कर 268 हो गई हैं लेकिन आंकडे खगालने से पता चलता है कि सेल्फोन भारत में बनने से ज़्यादा यहां असेंबल होते हैं जैसा कि क्रेडिट सुईस का प्रेस रिलीज नोट कहता है इतनी बड़ी संख्या में कारखानों के होने के बावजूद भारत में मोबाइल फोन विदर्मान का और सट मुश्किल से 10 प्रतिशत रहा है 2017 में सरकार ने एक चदनबद विनिर्मान कारिकरम शुरू किया जिसके तहत मोबाइल पार्ट के लोकल सोर्सिंग को प्रोद साहित किया जाता है इसके तहत चार्जर, माइक्रो फोन, फोन कैमरा आदी उतपादों का आयात करने पर कस्टम ड्यूटी देनी होगी लेकिन इनके निर्मान के लिए ज़रूरी पार्ट समंगाने पर कस्टम ड्यूटी नहीं देनी होगी नतीजितन मोबाइल फोन के पार्ट समंगा कर भारत में असेंबल करना सस्ता है जबकि पूरी तरह मोबाइल फोन का आयात करना महंगा है इलेक्ट्रानिक्स और सूचना परोद्योगी की मंत्राले की नविंतम वार्शिक रिपोर्ट 2018-19 में कहा गया है कि बजट 2015-16 में घरेलू सेलिलर मोबाइल हैंडसेट विनिर्माताओं के पक्ष में 11.5 प्रतिशत का अंतर लाने वाली डिफरेंशिल एक्साइज ड्यूटी बढ़ाई गई है इसने सेलिलर मोबाइल हैंडसेट निर्मान में असेंब्लिंग, प्रोग्रामिंग, टेस्टिंग और पैकेजिंग मॉडल को प्रोत्साहन दिया है काउंटर प्लस रिसर्च के अनुसार इससे भारत में मोबाइल फोन निर्मान में लोकल वैल्यू एडिशन 2016 में 6 प्रतिशत से बढ़कर 2018 में 17 प्रतिशत हो गई है लेकिन भारत में चरण बद विनिर्मान कारिकरम भी तैस समय से पीछे चल रहा है मंतराले ने 30 सितंबर 2020 तक डिस्पले और गिलास पैनल के लिए कस्टम ड्यूटी के कार्यानिवन को इस्थगित कर दिया है जिसे 2019-20 में चरण बद किया जाना था मोबाइल फोन के पार्ट्स के आयात को प्रोत सहन से एक और असर पड़ा है Counterpoint Research के Associate Director तरुन पाठक ने पिछले साल कहा था कि 2018 में Local Value Edition बढ़कर 17% हो सकता है और इससे हमें 2.5 बिलियन डॉलर विदेशी मुज़रा की बचत हुई है लेकिन इससे मोबाइल कंपोनेंट्स का आयात बढ़कर 13.5 बिलियन डॉलर हो गया है क्योंकि भरत कई कीमती पार्ट्स की मैनिफेक्चरिंग नहीं करता है ऐसे परित्रिश्य में 100% Made in India फोन बनाना वस्तोता असंभव होगा और Value Edition में 50% से ज़्यादा की योगदान के लिए नीतिगत सुधारों में कई साल लगेंगे चीन को लगभग 2 दशकों में 60% से अधिक का Value Edition प्राप्थ हुआ है पाठक ने कहा एक Mobile Phone के निर्मान के लिए 300 से ज़्यादा Components और सब Components की ज़रुरत होती है उन्हें एक ही जगा पर प्राप्थ करना विहद मुश्किल है क्योंकि हम हर पाठ के लिए चीन पर निर्वर नहीं है भारत में वास्तविक Value Edition वर्तमान में बाराप्ततिशत है और सरकार का चरणबद निर्मान कारिक्रव इसमें मददगार साबित हो रहा है हमने कई Components जैसे Charger, Packaging, Camera Module आदी के मामले में सुधार किया है पाठक ने कहा कि आगे बढ़ने के लिए नीतिगत सुधार कारगर होंगे लेकिन उनमें समय लगेगा उन्होंने कहा हम Custom Duty बढ़ाते नहीं रह सकते हाल में प्रदर्शन से जुड़े प्रोत्साहन और Corporate Tax दर कम करने जैसे कदम बड़ी कमपनियों को भारत में निवेश और निर्मान के लिए आमंत्रित करेंगे बड़े खिलाडियों के आने के बाद छोटे स्थाने निर्माताओं को भी बढ़ावा मिलेगा इस साल मार्च में सरकार ने प्रदर्शन से जुड़े 7 अरब डॉलर की प्रोत्साहन योजना की गोशना की जो निर्माताओं के विक्री और पूंजी निवेश को प्रोत्साहित करेगी दूर संचार और सुचना प्रोद्योगी की मंतरी रविशंकर प्रसाद ने कहा हम असेंबलिंग, टेस्टिंग, मार्किंग और पैकेजिंग इकाईयों सहित मोबाइल फोन मिर्मान और विशेस इलेक्ट्रोनिक कंपोनेंट्स की उत्पानन प्रोत्साहन के लिए आने वाले पांच वर्षों में 40,995 करोड रुपे देंगे इस दीती के जरिये सरकार का लक्षे 2025 तक लोकल वैल्यो एडिशन को 35 से 40 प्रतिशत तक बढ़ाना है लेकिन इसके लिए भारत को महेंगे फोन के मार्केट को तार्गेट करने की जरूरत है क्रेडिट सुईस की रिसर्च में कहा गया है कि भारत ने वितवर्ष 2019 में 300 मिलियन यूनिट मोबाइल फोन का उत्पादन किया जो वैश्विक उत्पादन का 20 प्रतिशत है हाला कि इन में से अधिकांश कम कीमतो वाले फोन थे रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि भारत ने वैश्विक इस्तर पर कम कीमतो वाले फोन का 40 प्रतिशत उत्पादन किया है इसमें ये भी कहा गया है कि अगर भारत अपने लक्षे को पूरा करता है तो वा अपने राजकोशिय घाटे में जीडिपी का 0.117 ततिशक तक सुधार कर सकता है चीन इन नीतियों से लाब उठा पाएगा या नहीं ये भी आने वाले समय पर निर्भर करेगा सरकार ने पहले ही चीन से आने वाले निवेश की परताल शुरू कर दी है जिससे चीन निवेशक परेशान है ब्योरा रिपोर्ट नेशन वन अधिक जानकारी के लिए आप हमें ट्वेटर फेस्बुक पर भी फॉलो कर सकते हैं तो खबरों की ज्यादा जानकारी के लिए बने रहें नेशन वन के साथ